आपका स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे इस मौक टावर के बारे में यह वायू प्रदूसर से निपटने के लिए कैसे हो सकता है मददकार तो चलिए दोस्तों जानते हैं दिल्ली में वायू प्रदूसर की समस्या से निपटने के लिए सुप्रिम कोर्ट ने केंदर सरकार को निर्देश दिया है कि वह अलग-अलग इस्थानों पर प्यूरिफाइंग टावर या स्मोक टावर लगाने का खाका तयार करे तो चलिए दोस्तों जानते हैं यह स्मोक ट गंदी हवा को अपने अंदर खीशता है हवा मैंसे गंदगी सोक लेता है और स्वच हवा बाहर फैकता है कुल मिलाकर यह बड़े इस तर पर हवा साफ करने वाली मसीन है यह प्रती घंटे क्याई करोड़ घं मीटर हवा साफ कर सकते हैं और पीम 2.5 और पीम 10 जैसी हानिकार कणों को पिचैतर फिजदी तक साफ करके हवा को सुध करते हैं टावर में लगे फिल्टर पीम 2.5 और उससे बड़े प्रोडूर्शन कणों को साफ करने में सक्चम होते हैं यह टावर सौर उर्जा पर भी काम करते हैं सबसे पहले चीन में लगा इस मोग टावर का पहला प नीदर लेंड्स के डैन रोज गार्टर 5 साल पहले बीजिंग में थे एक दिन उन्होंने अपने होटल की खिरकी से बाहर जाका तो कुछ भी दिखाई नहीं दिया प्रदूसन की वजह से धुंद इस कदर थी कि पूरा माहौल काला हो गया था सडकों पर सिर्फ गाड़िया नीदर लेंड्स में अपने सहर लोटकर डैन ने वैग्यानिकों और इंजीनियरों की मदद से दुनिया का सबसे बड़ा वैक्यूम किलीनर स्मोक टावर तयार किया डैन के विसाल वैक्यूम किलीनर नीदर लेंड्स से लेकर चीन और पॉलेंड तक काम कर रहे हैं अब ये भारत में भी हो रहा है तैयार दिल्ली की एक स्टार्ट अप कंपणी ने 40 फुट लंबा ऐसा प्योरिफायर बनाया है जो उसके 3 किलोमीटर दायरे में रह रहे 75,000 लोगों को स्वच्छ हवा दे सकता है इससे प्रती दिन 3.2 करोड घन मीटर की हवा को स्वच्छ करन है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह हमारी जानकारी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें